नाइंटी परसंट को एकनॉमी की स्पेलिंग नहीं बता है स्पेलिंग पटेल जी आर्मी लेकर जा रहते कश्मीर में चले तो जाते फिर आते कैसे नहरू जी का चक्कर था एड़ीना माउंड बेटन से उपलब्दी है भई या चास्त्री जी तो और बहुत प्रभा अंकल ज इसे क्या आसा करें सबसे मुश्किल काम है खुद को दोश्टे उसके पास विजन था उसके पास समझती और नहरू को अगर कोई व्यक्ति गाली दे रहा है अगर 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 कर अगर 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 मैंने आपको दॉक्टरा मेटकर की डिग्रीय मताईं उनको पता था इंगमी और सुसाइटी का क्या रिलेशन है अगर यहां हमारे आज कल के 90 परसंट नेता इनको इकनौमी की स्पेलिंग नहीं पता अगर 90% को economic spelling नहीं नहीं पता है spelling सर ये हमारे लिए law बना रहे ये हमारे पढ़े लिखे आफिसरों को आदेश कर रहे है जो IS जिस लड़के ने निकाला है IPS जो है उसको वो आपनी order दे रहा है जिसको ये नहीं पता कि इस गयंग टॉख हिंदूस्तान में है खिंदूस्तान से बाहर है एक हमारे दोस्त्त विधायक उन्हों लिए बार नंको फोन किया कहीं नियारा रहा भाई बढ़ाओ घंक काहां है आरे अभायने बिधायक जी गयंग टॉख नहीं आपको कैसे पता होगा ब्राजील बोले ब्राजील खाल्स एजिसरे है खाल है में अगर है हम पहले इंशे कर रहे थें कंट्रीमें हाई नहीं MLE है सर में पर हो Legislative Assembly नेता थे अच्छे अच्छे पढ़े लिखें नेता लगबख सारे नेता, 1950 के आसपास के जितने भी नेता हैं, सबने किताबें लिखी है नहरू ने लिखा, मौलाना आजाद ने लिखा, सुभाशन बोस ने लिखा, अमबेड़कर ने लिखा और आज 545 में से 245 लिखते होंगे हम बड़े लखी आदमी थे सर, कि उनिस जो हमारी आजादी के बाद जो लीडर्शिप हमें मिली वो बड़ी समझदार लीडर्शिप मिली, उसके पास विजन था, उसके पास समझ थी और देश ने विकास के रास्ते पर कदम बढ़ाया हम अनाज मांग रहे थे पूरी दुनिया से 1947 हमारे पास खाने को नहीं था, बहुसा है लोग कहते न, नेरु जी न, पठेल जी की सुनी रही, पठेल जी आर्मी लेकर जा रहते कश्मीर में, चले तो जाते, फिर आते कैसे, उसके पीछे United States of America बैठा हुआ था, 45 मिलिएन डॉलर दिया था मार्शल प्लान में, हमारे पास खाने को नहीं था, 1950 लेकर आज तक बिहार देखो, कोई लालू परशाद, यादो, जगनात, मिश्रा, कोई भी, किसी नेता विशेश पर आकरमर नहीं किया जा सकता, आज जो भारत की दुरदशा चल लए है, वो आज के सरकार की वज़े से, 10 साल अधरणिया मन मोहन सिंग जी प्रदान मंत्री रहे, 10 साल अर्थशास्त्री थे, जब उन्होंने मनरेगा से काम चलाया, जब उन्होंने एकनामी की बेसिक रिफॉर्म्स पर ध्यान नहीं दिया, तो हम अंकल जी से क्या आशा करें, जैसे हमारे बहुत सारे भारत के लोग, जो नहरू के बारे में कुछ नहीं जानते, कुछ भी नहीं, वो एडविना माउंट बेटन के बारे में जानते हैं, यह नहरू जी का चक्कर था एडविना माउंट बेटन से, और एडविना माउंट बेटन के कहने पर उन्होंने कश्मीर दे दिया, सब एडविना ने करवाया था, तुम नहरू के चौकिदार थे, देख रहे थे यह भारत की एक आम मानसिक्ता है इडियेट जो वर्ड है वाणा प्यारा वर्ड है ब्योकूफ ब्योकूफ मतलब जो दूसरे के जीवन में दखल अंदाजी रखे कयो कि आपकेशे पताज़ की दृगोंगे डीय्प यू उसकी बातेंन मोमेटर मोन्स नाई-र्ड प्लांट गान ने रॉक्रमिर doing i bak उपनाँ लेकिन ये पता है एडविनमावनवेटन से रिलेशन है उपलबदी है भाईया जिस कौम ने पूरा भारत पर कपज़ा किया उस आद्मी ने उस कौम की वाइसराय की पत्नी भिसा ली मूर्ख जो होते हैं मूर्ख वो दूसरे के जीवन पर बड़ा नजर रखते हैं और कौन पाटी कौन सा दल कौन सा नेता पिछले तीस साल नेहरुजी ने किया इस देश के लिए बहुत किया और महानादनी शास्तरी जी तो और बाप रबाप 12,000 रुपए अपनी कार का किष्ट नहीं दे पाए शास्तरी जी और नहरु को कोई वेक्ति गाली दे रहा है तो वो एतिहासिक मूर्ख है उससे बहस ही नहीं की जानी चाहिए जो देश 1947 में कोई मानी नहीं रहा था कि बचे का यह देश शुगर 800 बीपी 200 यूरिक असेड 20 टेराग्लिस्राइड 500 उसी पे निमोनिय और कोरोना लोग के रहे तो बच्चे कही नहीं आदमी ये देश बच्चे कही नहीं ये हिस्तिती धी 1947 में भारत की और वहां से वो आदमी निकाल कर लाया